hello doston, tricks for all students में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज के इस video में हम political theory concept and debate की आपकी एक यूनिट है अधिकार। आज के इस video में हम इस अधिकार वाले यूनिट को पूरी तरह कवर करेंगे। देखिए दोस्तों, आपको आपको इस यूनिट में अधिकार, तीन तरह के जो अधिकार के प्रकार कह लो या सिद्धांत है, इसको समझना है। प्राकृतिक अधिकार, नैतिक अधिकार और कानूनी अधिकारों को आपको पढ़ना है। इसके साथ ही अधिकार क्या होता है आप ये भी जानेंगे। इसके अलावा अधिकार और दायित्व में कैसा संबंध है, दोनों का कैसा रिलेशन है, आपको इसको समझना है। सारी बातें आपके नई एजुकेशन पॉलिसी के सिलेबस के तहत ही हो रही हैं, ठीक है। सारी बातें आपको जो आपको समझाई जा रही हैं यहाँ पर, वो सारी की सारी आपकी सिलेबस के अकॉर्डिंग ही हैं। तो यही कहूँगा video को पूरा देखना ताकि सारी बातें आप समझ सकें। सबसे पहले बात करते हैं अधिकार होता क्या है। तो अधिकार राज्य के अंतर्गत व्यक्ति को प्राप्त होने वाली ऐसी अनुकूल परिस्थितियां और अवसर हैं जिनसे उसे आत्मविकास में सहायता मिलती है। तो कुल मिलाकर यहाँ पे क्या कहा जा रहा है कि अधिकार राज्य के अंतर्गत व्यक्ति को प्राप्त होने वाली अनुकूल परिस्थितियां और अवसर हैं। ऐसे अनुकूल परिस्थितियां और अवसर हैं जिसमें व्यक्ति अपना विकास, अपना डेवलपमेंट करता है। ऐसी अनुकूल परिस्थितियां तथा अवसर जिनका, जिनकी सहायता से व्यक्ति अपना विकास कर सकता है उसे अधिकार कहा जाता है। तो देखिए दोस्तों, ऐसी अनुकूल परिस्थितियां और अवसर जिसकी सहायता से व्यक्ति खुद का विकास कर सकता है उसे ही हम अधिकार कहते हैं। यहाँ आप ऐसे समझ सकते हैं जैसे कि मान लो एक व्यक्ति है जो कि स्वतंत्र परिस्थिति में रह रहा है, तो हम कहेंगे कि उसे स्वतंत्रता का अधिकार प्राप्त है, ठीक है। और वही व्यक्ति या कोई एक व्यक्ति है जो समान ऐसी परिस्थिति में रह रहा है जहाँ पर उसे समान अवसर मिल रहे हैं, तो आप कह सकते हो कि उसे समानता का अधिकार प्राप्त है। तो कुल मिलाकर आप अधिकार को अनुकूल परिस्थितियां और अवसर के रूप में समझ सकते हो या कह सकते हो जो कि व्यक्ति का विकास करते हैं। तो I hope दोस्तों आपको अधिकार का मतलब समझ में आ गया होगा। बहुत ही कम शब्दों में यहाँ पे मैंने आपको इसका मतलब बताया, एक बार फिर बता देता हूँ। देखो, ऐसी अनुकूल परिस्थितियां और अवसर जिसमें व्यक्ति खुद का विकास कर सकता है, जैसे कि मान लो माहौल, जो आपकी कंडीशन है, मान लो आप ऐसे एनवायरनमेंट में रह रहे हो, एनवायरनमेंट मतलब यहाँ पर जैसे कि मान लो आप एक ऐसे शासन व्यवस्था के अंतर्गत रह रहे हो जहाँ पर आपको बहुत तरह तरह की स्वतंत्रता प्राप्त है, मतलब आपको समान अवसर दिए जा रहे हैं, आपको जो अपॉर्चुनिटीज़ मिल रही हैं वो समान है, सभी के बराबर मिल रही हैं, किसी के पास कोई विशेषाधिकार नहीं है, ठीक है। तो हम कहेंगे कि आपको अधिकार प्राप्त है, आप उस परिस्थिति में अपना विकास कर सकते हो, आपको अनुकूल परिस्थितियां मिली हैं, अवसर मिले हैं और आप अपना अपना विकास कर पा रहे हो, तो आप कह सकते हो कि मुझे अधिकार प्राप्त है। और मान लो नाम मात्र का कभी कहीं पर कोई अधिकार है भी और परिस्थितियां ऐसी हैं कि जिसमें आप अपना विकास नहीं कर पा रहे हैं, तो आप कह सकते हो कि उस अधिकार का होना ना होना बराबर है।
I hope यहाँ तक आपको अधिकार का मतलब समझ में आ गया होगा। नहीं भी आया तो कोई दिक्कत नहीं है, अधिकार को हमें बस हल्के सा हल्का सा समझना है बस, ठीक है। अधिकार राज्य द्वारा व्यक्ति को दी गई ऐसी सुविधाएँ हैं जो किसी व्यक्ति के सर्वांग सर्वांगीण विकास के लिए परम आवश्यक होती हैं। सिंपल सी बात है, जो अधिकार है वो राज्य के द्वारा व्यक्तियों को प्रदान किया जाता है, ठीक है। लेकिन ये जो अधिकार है इसका महत्व बहुत ज़्यादा है, क्योंकि अधिकार ही वो साधन है, अधिकार ही वो जरिया है जिसके द्वारा व्यक्ति अपना विकास कर सकता है, इसलिए अधिकारों का महत्व बहुत ज़्यादा है। तो यहाँ तक हमने अधिकार और अधिकार के महत्व को हल्का सा समझा हमने। अब हम बात करते हैं अधिकार कित अधिकार के दो प्रकारों की। प्रकार कह लो या दो तरह के अधिकार होते हैं नॉर्मली बेसिकली अगर हम बात करें तो अधिकार के गुण के आधार पर अगर हम बात करें तो दो तरह के अधिकार आपको देखने को मिलेगा, एक नकारात्मक अधिकार और एक सकारात्मक अधिकार। अब ये क्या होता है इसको समझिए। देखिए, नकारात्मक अधिकार में जो राज्य होता है उसकी भूमिका बहुत कम होती है, ठीक है। नकारात्मक अधिकार में पूरी उम्मीद की जाती है या पूरा कहा जाता है सरकार से कि सरकार उस पर प्रतिबंध नहीं लगाएगी, ठीक है। नकारात्मक जो अधिकार होते हैं उसमें यही सरकार पर दबाव डाला जाता है कि सरकार उस पर बिल्कुल प्रतिबंध ना लगाए या जिस पर बहुत ही कम प्रतिबंध होते हैं, ना कि बराबर बराबर प्रतिबंध होते हैं नकारात्मक अधिकारों पर, और राज्य की भूमिका बहुत कम होती है। अब जैसे कि मान लीजिए, अभी मैं उदाहरण देके समझाऊंगा दोनों को। जैसे कि अब अगर हम बात करें सकारात्मक अधिकार की, तो सकारात्मक अधिकारों में राज्य की जो सरकार है उसकी भूमिका बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। वो जो राज्य है वो सहायता देता है सकारात्मक अधिकारों की पूर्ति के लिए। जैसे कि मान लो दो तरह दो अधिकार हैं। मान लो भारत में हमें विचार और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का अधिकार भी प्राप्त है और साथ में शिक्षा का अधिकार भी प्राप्त है। लेकिन यहाँ पे देखिए, शिक्षा का जो अधिकार है ये क्या है, ये सकारात्मक अधिकार है। क्यों? क्योंकि शिक्षा का अधिकार मिलने का मतलब ये है कि सरकार सरकारी स्कूलों की व्यवस्था करेगी ताकि बच्चे, जो भी बच्चे हैं वो वहाँ पर एडमिशन ले सकें, या फिर प्राइवेट जो स्कूल है वहाँ पर जो गरीब बच्चे हैं जिन जिनको एडमिशन नहीं मिल पा रहा है पैसे की कमी या दिक्कत की वजह से, उनको उनके लिए शिक्षा की व्यवस्था की जाए। तो कुल मिलाकर अगर मैं कहूँ तो शिक्षा का अधिकार मिलने का मतलब यह है कि सरकार की जिम्मेदारी है कि सरकार बच्चों को शिक्षा दे, ठीक है, चाहे बच्चे पैसा उतना अफोर्ड करने में एबल हों, सक्षम हों या ना हों, ठीक है। तो सरकार की जिम्मेदारी होती है कि सरकार वो अधिकार पूरा करवाए। लेकिन विचार और अभिव्यक्ति में ऐसा नहीं है। विचार और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के लिए सरकार को कोई खास कोई ख, मतलब इंस्टीट्यूशन या कोई खास कार्य नहीं करना है यहाँ पर, ठीक है। बस सरकार ये देखेगी कि कोई किसी का उल्लंघन ना करे, विचार और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का लाभ उठाकर कोई किसी चीज़ का उल्लंघन ना करे, बस। ऐसा ना हो कि ना हो कि मतलब विचार और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के कारण किसी दूसरे व्यक्ति का व्यक्ति की स्वतंत्रता का हनन हो रहा हो, तो सरकार बस इतना ही देखेगी। यहाँ पे सरकार ऐसी व्यवस्था नहीं करेगी कि सभी व्यक्ति को सक्षम बनाए, सरकार की सभी विचार और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता को मतलब सामने रख सकें। तो सरकार यहाँ पे कोई सहायता नहीं देगी। ये सभी ये व्यक्ति की क्षमता के ऊपर डिपेंड है कि वो इस इस स्वतंत्रता का कितना लाभ उठा पा रहे हैं। तो ये होता है नकारात्मक और सकारात्मक स्वतंत्रता में अंतर, और ये क्या होते हैं ये I hope आपको क्लियर समझ में आ गया होगा। बहुत ही कम शब्दों में समझाया जा रहा है, I hope समझ में आ गया होगा। जैसे कि चिकित्सा का अधिकार, अगर चिकित्सा का अधिकार मिल जाता है तो क्या होगा, सरकारों, सरकार को चिकित्सा की व्यवस्था करनी पड़ेगी लोगों के लिए ताकि वो इस अधिकार की पूर्ति कर पाएँ। अगर, अगर उनके इस अधिकार का उल्लंघन होगा तो जो नागरिक हैं वो कोर्ट में जा सकते हैं, वो अदालत का सहारा ले सकते हैं और अदालत कहेगी कि, कहेगी कि नागरिकों को अधिकार प्राप्त है तो सरकार को वो व्यवस्था करनी पड़ेगी ताकि नागरिक अपने अधिकार का लाभ उठा सकें। तो ये होता है सकारात्मक अधिकार। तो यहाँ तक हमने काफ़ी बातें समझ ली। अब हम बात करते हैं अधिकारों के परंपरागत सिद्धांत की। देखिए दोस्तों, अधिकारों के परंपरागत सिद्धांत हैं यहाँ पर, जैसे कि प्राकृतिक अधिकारों का सिद्धांत, कानूनी अधिकारों का सिद्धांत, नैतिक अधिकारों का सिद्धांत। अब यहाँ पे मैंने सिद्धांत के रूप में लिखा है, आप चाहें तो इसे प्रकार के रूप में भी कह सकते हैं, लेकिन सिद्धांत भी लिखेंगे तो सही है वो। कई बार अधिकारों के प्रकार के रूप में हम देख लेते हैं कि प्राकृतिक अधिकार, नागरिक अधिकार, ठीक है। बाकी यहाँ पर हम इसे सिद्धांत के परंपरागत सिद्धांत के अंतर्गत यहाँ पे हम समझेंगे इसको। बाकी अधिकार कहो प्रकार कहो कोई अंतर नहीं होगा, ठीक है। यहाँ पर अब यहाँ पे बात को समझिए, पहला है प्राकृतिक अधिकार। अब प्राकृतिक अधिकार क्या होता है, सिंपल सी बात है, एक सिचुएशन को समझिए। जैसे कि मान लो जो सरकार है, कब आई वो, सरकार का गठन कब हुआ। अब थोड़ा इमेजिन कीजिए कि सरकार कब बनी। जाहिर सी बात है जब मानव का मतलब जन्म हुआ, जब इंसान का जन्म हुआ तो डायरेक्टली तो सरकार आई नहीं, आई नहीं थी कि सभी लोगों को सरकार संभालेगी, एक व्यवस्था बनाएगी, कानून वगैरह बनाएगी। तो सरकार का निर्माण तो बाद में हुआ है, ठीक है, मनुष्य पहले आया है। तो यहाँ पर कहने का मतलब यही है कि क्योंकि जो सरकार है वो बाद में आई है, जो मनुष्य है वो सरकार से भी पहले आया है, ठीक है। तो इसीलिए मनुष्य के पास प्रा-, कुछ प्राकृतिक अधिकार थे। सिंपल सी बात को यहाँ पे आप, आप आसानी से समझिए। देखिए क्या हुआ, अब आपको बहुत सारी थ्योरीज आगे के सेमेस्टर्स में या जो भी आगे के जो दूसरे सब्जेक्ट्स हैं उसमें पढ़ाई जाएंगी। देखिए प्राकृतिक अधिकारों से जुड़े जो सिद्धांत हैं वो आपको कैसे, मतलब क्या बताएंगे। देखिए दोस्तों, आ, क्या था कि राज्य का गठन क्यों किया गया, इसे आप समझिए। सरकार क्यों बनाई गई। पहले क्या था, जब सरकार नहीं हुआ करती थी, जब राज्य नहीं था, तब भी लोग रहते थे, ठीक है। तब बस दिक्कत क्या थी कि एक व्यवस्था नहीं थी। जैसे जैसे जनसंख्या बढ़ती गई तो व्यवस्था की डिमांड बढ़ी कि हाँ थोड़ी व्यवस्था होनी चाहिए। तो फिर धीरे धीरे मनुष्यों ने आपस में ही ऐ-, ऐसी सिचुएशन बनी होगी कि आपस में ही मनुष्य ने मतलब गठजोड़ किया, सभी मनुष्य मिले धीरे धीरे, उन्होंने कुछ आपस में ही कुछ एक तरह से समझौते किए होंगे और धीरे धीरे सरकार का गठन हुआ होगा और राज्य सामने आया होगा। यही एक मतलब हम आइडिया लगा सकते हैं।
यहाँ पर बस कहने का मतलब ये है कि जो सरकार है, सरकार ने मनुष्यों को नहीं बनाया, बल्कि जो मनुष्य है उसने सरकार को क्रिएट किया है। मतलब जो इंसान हैं, जो मनुष्य हैं, उन्होंने सरकार को बनाया है, उन्होंने राज्य को बनाया है। इसलिए मनुष्य का एक बहुत बड़ा इम्पोर्टेंस है, ठीक है। और जब सरकार नहीं थी तो उससे पहले मनुष्य अधिकारों का मतलब मनुष्य के पास कई सारे अधिकार थे, वही थे प्राकृतिक अधिकार। जैसे कि राज्य जब आ गया, सरकार जब आ गई, तो सरकार ने अलग तरीके से अधिकारों को डिफाइन किया। लेकिन जब सरकार नहीं थी तो मनुष्य, मनुष्य के पास बहुत सारे अधिकार थे। लाइक मनुष्य कहीं भी जा सकता था, कहीं भी मतलब कोई भी पेड़ उसे दिखे वो उस पेड़ से फल तोड़कर खा सकता था। मनुष्य के पास आज़ादी थी, उसे रोकने टोकने वाला कोई नहीं था, ठीक है। हालाँकि वो बात अलग थी कि ऐसे में कई बार जो बड़ी मछली थी वो छोटी मछली को खा लेती थी। मतलब एक जो बलशाली मनुष्य था वो छोटे या जो कमज़ोर वर्ग का जो व्यक्ति था, जो कमज़ोर, अ, दुर-, दुर्बल जो व्यक्ति था, उसके अधिकारों का उल्लंघन करता था प्राकृतिक दशा में, या कर सकता था, ठीक है। लेकिन फिर भी प्राकृतिक दशा में मनुष्यों को बहुत सारे अधिकार प्राप्त थे जब सरकार नहीं थी। उसी से संबंधित है ये वाला सिद्धांत। अब सारी बातें आपको आसानी से समझ में आएंगी। कुछ अधिकार राज्य की उत्पत्ति से पहले अर्थात प्राकृतिक दशा में, ठीक है, स्टेट ऑफ नेचर में भी विद्यमान थे, इन्हें प्राकृतिक अधिकार कहा जाता है। ठीक, सिंपल सी बात है, इन्हें प्राकृतिक अधिकार कहा जाता है। इन अधिकारों का सृजन राज्य ने नहीं किया, बल्कि राज्य का जन्म इन अधिकारों की रक्षा के लिए हुआ है। तो यहाँ पे देखिए, राज्य ने इन जो ये जो प्राकृतिक अधिकार है, इस ये राज्य ने नहीं बनाए थे, बल्कि राज्य का जन्म ही अधिकारों की रक्षा के लिए हुआ। सिंपल सी बात है, सरकार का गठन क्यों किया होगा लोगों ने? ताकि हाँ, लोगों के अधिकारों का, अधिकारों की रक्षा हो सके, ठीक है। जैसे कि मान लो पहले क्या था, जब राज्य सरकार नहीं थी तो एक जो बलवान, बलवान व्यक्ति था वो कमज़ोर व्यक्ति को भी सता सकता था या उससे कोई चीज़ छीन सकता था। तो राज्य का गठन इसीलिए किया गया कि कोई भी बलशाली व्यक्ति या कोई भी व्यक्ति किसी दूसरे व्यक्ति के अधिकारों का उल्लंघन ना कर सकते, ना कर सके। तो कुल मिलाकर कह सकते हैं हम कि राज्य का गठन ही अधिकारों की रक्षा के लिए किया गया है। इसके साथ ही कुछ दार्शनिक हैं जो कि इसके इस अधिकार प्राकृतिक अधिकारों का साफ तौर पर समर्थन करते हैं या उसके बारे में जो बातें हैं वो बताते हैं। जैसे कि जॉन लॉक। जॉन लॉक प्रमुख हैं इसमें, जो प्राकृतिक अधिकारों को सामने रखते हैं। जॉन लॉक ने जीवन, स्वतंत्रता और संपत्ति के अधिकार को प्राकृतिक अधिकार बताया था और राज्य को इसकी रक्षा के लिए उत्तरदायी माना। और अगर राज्य प्राकृतिक अधिकारों की रक्षा नहीं कर सकता तो राज्य के विरुद्ध क्रांति करना सही होगा। देखिए, जॉन लॉक का एक बहुत बड़ा स्थान है प्राकृतिक अधिकारों में। जॉन लॉक ने जीवन, स्वतंत्रता और संपत्ति को प्राकृतिक अधिकार कह दिया। प्राकृतिक अधिकार कहने का मतलब यह है कि कोई भी सरकार इन अधिकारों का उल्लंघन नहीं कर सकती। ये अधिकार बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए यहाँ पे इसको प्राकृतिक अधिकार बताया गया है। जॉन लॉक ने यहाँ तक कहा है कि जो सरकार है उसका बस गठन इसीलिए हुआ है कि वो इन अधिकारों की रक्षा कर सके, और अगर कोई सरकार, कोई राज्य इन अधिकारों की रक्षा नहीं कर सकता तो जनता उनके विरुद्ध क्रांति कर सकती है। इसके अलावा टॉमस हॉब्स और रूसो भी प्राकृतिक दशा यानी कि स्टेट ऑफ नेचर की बात करते हैं जब सरकार नहीं थी, तो ये भी बात करते हैं प्राकृतिक अधिकारों की, लेकिन यहाँ पे थोड़ा अलग दिखेगा, यहाँ पे आपको अलग चीज़ दिखेगी। जब व्यक्ति प्राकृतिक दशा का त्याग करके व्यक्ति अपने सारे अधिकार राज्य या सरकार या सत्ता को सौंप देता है तो फिर वह राज्य के अंतर्गत उसी के आदेश को मानने के लिए बाध्य होता है। और रूसो भी सामान्य इच्छा के सिद्धांत के अंतर्गत यही रूसो ने भी कहा है। यहाँ बात को समझिए। अब टॉमस हॉब्स ने जो सिद्धांत प्रस्तुत किया उसमें क्या कहा है इन्होंने कि प्राकृतिक दशा हुआ करती थी, ठीक है, मनुष्य के पास प्राकृतिक अधिकार थे, लेकिन मनुष्य मतलब बहुत ज़्यादा आतंक मचा हुआ था या अराजकता की स्थिति थी। अराजकता की स्थिति का मतलब था, आतंक नहीं कह सकते पूरी तरह से, लेकिन अराजकता की स्थिति पहले थी जब सरकार नहीं बनी थी, ऐसा टॉमस हॉब्स कहते हैं। उसमें क्या होता था, बड़ी मछली छोटी मछली को खाती थी। मतलब ये कहने का है कि जो बलशाली मनुष्य था वो कमज़ोर मनुष्य को सताता था, सताता था, ऐसा टॉमस हॉब्स ने माना है। तो इसलिए जो मनुष्य थे वो क्या करते हैं, आपस में आपस में एक समझौता कर लेते हैं और सारे के सारे जो अपने अधिकार हैं वो उसका त्याग कर कर एक जो सरकार है उसको दे देते हैं कि सरकार अब हमारी रक्षा करेगी। तो ऐसे में जब सभी व्यक्ति अपने अधिकार सरकार को दे देते हैं तो टॉमस हॉब्स कह रहे हैं कि दोबारा ये व्यक्ति अपने अधिकार ले नहीं सकते और अब उनको सरकार का आदेश ही मानना होगा और यही सही है, ऐसा टॉमस हॉब्स बताते हैं। कुल मिलाकर आप ऐसा कह सकते हो कि जो अगर हम दार्शनिक के कॉन्टेक्स्ट में बात करें तो जो जॉन लॉक हैं वो कहते हैं भाई देखो जो प्राकृतिक अधिकार है वो सबसे ऊपर है, ठीक है, उनका स्थान सबसे ऊपर है, सरकार इनको छीन भी नहीं सकती। और टॉमस हॉब्स कहते हैं कि देखो भाई प्राकृतिक अधिकार थे, मना नहीं कर रहे, ये कह रहे हैं प्राकृतिक अधिकार थे प्राकृतिक दशा में, लेकिन जब राज्य का गठन हो गया तो सभी व्यक्तियों ने अपने अपने अधिकारों को राज्य को सौंप दिया। अब वो दोबारा अपने अधिकार नहीं मांग सकते प्राकृतिक वाले, और राज्य जो भी आदेश देगा उसी का पालन करना पड़ेगा व्यक्तियों को। रूसो भी यही कहता है। रूसो क्या कहता है, देखो दोस्तों मेरे मुंह से निकल रहा है कहता है, तो अब दार्श हम जब पढ़ पढ़ाते हैं ना तो ऐसी चीज़ें ही निकालनी पड़ती हैं, क्योंकि हम एक किताबी लैंग्वेज भी यूज़ करते हैं। तो प्लीज़ यहाँ पे ये ना सोचिए कि मैं रिस्पेक्ट नहीं कर रहा किसी दार्शनिक की, ऐसा कुछ नहीं है, वो पढ़ाते समय ऐसा बोलना पड़ता है। देखिए, और कई बार तो याद भी नहीं रहता तो ऐसा मुँह से निकल भी जाता है। रूसो ने एक सिद्धांत दिया है, सामान्य इच्छा का सिद्धांत। अब सामान्य इच्छा के सिद्धांत में भी रूसो ने कहा है कि जो सभी व्यक्ति हैं राज्य के अंतर्गत, वैसे तो इस, इनका जो सिद्धांत है वो अलग ही है, लेकिन ये भी यही कहते हैं कि सभी व्यक्ति अपने अधिकारों का फिर त्याग कर देते हैं, तो फिर राज्य के अंतर्गत जो सामान्य इच्छा है उसी के अंतर्गत व्यक्ति बाध्य रहता है कि उन्हीं की सभी की जो सामान्य इच्छा है उसको माने। यहाँ पे व्यक्ति के प्राकृतिक अधिकारों का कोई ज़्यादा महत्व नहीं रह जाता। तो यहाँ तक हमने बात करी अभी प्राकृतिक अधिकार थे क्या, ठीक है, अभी हमने बस इसको समझा है।
बहुत गहराई में समझ लिया, बहुत कम शब्दों में बहुत गहराई में हमने समझा है, सारी बातें इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है। एक यूनिवर्सिटी आप एक ग्रेजुएशन के दौरान यहाँ पे जो पढ़ रहे हो सारी चीज़ें आपको बहुत अच्छे से समझाई जा रही हैं। अब देखिए ये जो प्राकृतिक अधिकार हैं इसके साथ कुछ कठिनाइयाँ जुड़ी हुई हैं। अब वो क्या है तो इसको समझो। देखो, किसी समाज में दास प्रथा को प्राकृतिक माना जाता है, कहीं इसे प्रकृति के विरुद्ध माना जाता है। कुछ लोग स्त्री पुरुष को प्रकृति से समान मानते हैं, कुछ लोग स्त्री को प्रकृति से पुरुष की दासी मानते हैं। तो यहाँ पे देखिए, अब ये जो प्राकृतिक अधिकार हैं इसमें कुछ दिक्कतें हैं, वो क्या हैं? जैसे कि कुछ शब्द हैं प्राकृतिक अधिकारों के अंतर्गत जिसे जिसमें कुछ कंट्रोवर्सी या कुछ कठिनाइयाँ हैं, जैसे कि दास प्रथा। लाइक बहुत सारे जो लोग हैं, मैक्सिमम जो लोग हैं मानते हैं कि दास प्रथा क्या है, प्रकृति के विरुद्ध है, लेकिन कई सारे समाजों में इसे प्रकृति के समान माना जाता रहा है। बहुत सारे समाज इसे लंबे समय से माना मानते रहे, हालाँकि आज पूरी तरह लगभग पूरी तरह ही दास प्रथा हट चुकी है, लेकिन फिर भी दास प्रथा को बहुत लोग प्राकृतिक मानते हैं, बहुत लोग मानते हैं कि प्रकृति के विरुद्ध है, तो कुछ कठिनाइयाँ हैं। कुछ लोग स्त्री को पुरुष के समान मानते हैं कि प्रकृति ने समान बनाया है दोनों को, लेकिन कुछ लोग कहते हैं नहीं, प्रकृति ने ही पुरुष को पुरुष मतलब स्त्री को पुरुष की दासी बनाया है। तो प्राकृतिक अधिकारों में कुछ कठिनाइयाँ हैं, लेकिन फिर भी यहाँ पे लास्ट लाइन क्या कह रही है कि सभ्य मनुष्य अपनी अंतरात्मा को टटोल कर, मतलब जो सभ्य मनुष्य है, जो सुलझा हुआ इंसान है नॉर्मली, वो अपनी मन से जो चीज़ सही है वही निर्णय लेगा वो, ठीक है। मनुष्य में विवेक है, दिमाग है, सिंपल सी बात है। आज कौन कहेगा कि कुछ लोग स्त्री पुरुष के अधीन है या जो प्रकृति है उसने स्त्री को पुरुष के पुरुष की दासी बनाया है, कौन मानेगा? ठीक है, मैक्सिमम जो लोग हैं जिनमें विवेक है नॉर्मली, जो ठीक हैं, वो नहीं मानेंगे। वो कहेंगे कि ये बात बिल्कुल गलत है, प्रकृति ने मनुष्य और सॉरी जो मनुष्य हैं उन सभी को समान बनाया है, स्त्री पुरुष सभी समान हैं, ठीक है। तो उन सही सच्चे और स्वाभाविक अधिकारों का पता लगा सकते हैं जिन्हें सब जगह मान्यता दी जाएगी। तो यहाँ तक हमने बात कर ली प्राकृतिक अधिकारों की। अब हम बात करते हैं नैतिक अधिकारों की। इसमें यह मानकर चलते हैं कि मनुष्य अपने सहज विवेक की सहायता से उचित और अनुचित तथा शुभ और अशुभ में अंतर कर सकता है। जो व्यवस्था उचित और शुभ के अनुरूप हो उनसे जुड़े अधिकार ही सही अर्थ में अधिकार माने जाएंगे। देखिए दोस्तों, नैतिक अधिकार में मुख्य रूप से उचित और शुभ, मतलब दोनों का मतलब तो सेम ही हुआ, इस पर ध्यान दिया जाता है, और अनुचित और अशुभ पर ध्यान दिया जाता है। मतलब कोई चीज़ सही है या गलत है, इस पर ध्यान दिया जाता है नैतिक अधिकार में। नैतिक अधिकार में बस हम ये देखते हैं कि को, कोई चीज़ सही है या कोई चीज़ गलत है। हम हर चीज़ को उचित और अनुचित की कसौटी पर, शुभ या अशुभ की कसौटी पर कसकर देखते हैं, ठीक है, चेक करते हैं। जैसे कि जो सोन सोना होता है उसे कसौटी पर रगड़ कर चेक किया जाता है, तो उसी तरह यहाँ पर हम उचित और अनुचित यानी कि शुभ और अशुभ की कसौटी पर अधिकारों को रखकर तय करते हैं कि ये हमारे नैतिक अधिकार होंगे।
ठीक है, जैसे कि जब किसी अधिकार को नैतिक भावना से प्रेरित होकर अपनाया जाता है तो उस अधिकार को नैतिक अधिकार कहा जाता है। जब अब मान यहाँ पे समझिए, जब हम किसी अधिकार को नैतिक जो चीज़ें हैं, नैतिक जो भावना है उस आधार पर अपनाते हैं तो उसे हम कहते हैं नैतिक अधिकार। इसमें आप नैतिकता के बहुत सारे उदाहरण देख सकते हैं। जैसे कि मान लो जो बुजुर्ग लोग हुए हैं या जो महिलाएँ हैं उनको सीटें प्रदान करें। आप मेट्रो में अगर ट्रैवल करते हैं, दिल्ली मेट्रो वगैरह में, तो आप ऐसा सुनेंगे, ठीक है, और ऐसा हर लिखा भी रहता है, ठीक है। तो आप ये क्या देखते हैं, आप ये चीज़ें दिखा रही, दिखाए, दिखा रही हैं कि देखो बुजुर्गों को या जो जिसको सीट की नीड है, ठीक है, रिक्वायरमेंट है बैठने के लिए, सीट की नीड है, ज़रूरत है बैठने के लिए, तो उसको जब हम सीट देते हैं तो ये उनका नैतिक अधिकार के तौर पर है या हम नैतिक भावना से उनको प्रदान कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि ये चीज़ उचित है। हमने यहाँ पर बस ये देखा कि हाँ ये चीज़ शुभ रहेगी, ये उनके लिए अच्छी रहेगी और ये उचित है, हमें ऐसा करना चाहिए, ठीक है। हो सकता है कल को हम भी बुज़ुर्ग होंगे, ठीक है, हमारे घर में भी लेडीज़ें हैं, कभी वो भी ट्रैवल करेंगी कि करेंगी और कोई इंसान उठकर उन्हें सीट प्रदान कर देगा। तो ये चीज़ें क्या हैं, ये शुभ हैं, तो हम इसे अधिकार में शामिल करेंगे। तो ये बातें हैं, ठीक है। यहाँ पे नैतिकता से संबंधित बहुत सारी चीज़ें आप शामिल कर सकते हैं। आई होप आपको नैतिक अधिकार समझ में आ गया होगा, बहुत ईजी है ये वाला। प्राकृतिक अधिकार थोड़ा लेंथी था, समझा दिया, नैतिक अधिकार आपको समझ में आ ही गया। अब हम बात करते हैं कानूनी अधिकारों की। अब कानूनी अधिकार क्या है, बहुत सिंपल है, ये अधिकार राज्य द्वारा प्रदान किए जाते हैं। अब देखो प्राकृतिक अधिकार राज्य से पहले थे, ठीक है, और हम उ-, उसकी बात कर रहे हैं राज्य के अंतर्गत कि प्राकृतिक अधिकार हैं, ये है वो है, लेकिन यहाँ पे राज्य जो सरकार है वो प्रदान कर रही है कानूनी अधिकार। कानूनी अधिकार राज्य के द्वारा प्रदान किया जाता है। जाहिर सी बात है संविधान किसके द्वारा बनाया जाता है, सरकार के द्वारा। कानून वगैरह कौन पारित करता है, सरकार पारित करती है। हालांकि सरकार में जो प्रतिनिधि हैं वो जनता चूज करती है, लेकिन फिर भी राज्य के द्वारा ये कानून प्रदान किए जाते हैं। ये असीमित नहीं होते, इनके उल्लंघन पर राज्य दंड व्यवस्था, दंड, दंड की व्यवस्था करता है। यहाँ पर एक बात ध्यान रखना, ब्रॉडर जो हम ब्रॉडर सेंस में बात करें, अगर हम विस्तार से बात करें तो ये जो राज्य शब्द है ना, इसमें हम न्यायपालिका को भी जोड़ लेते हैं, क्योंकि वो भी तो राज्य का एक अंग है, वो भी तो स्टेट का एक भाग है, ठीक है। सरकार भी, अगर हम राज्य को बहुत डिटेल में समझें राज्य शब्द का मतलब, तो राज्य में सरकार भी आती है या विधान पालिका भी आती है, कार्यपालिका भी आप ऐड कर सकते हो, न्यायपालिका, कार्यपालिका, विधान पालिका। तो ये पूरे जो राज्य की व्यवस्था है, जो इंस्टीट्यूशंस होते हैं किसी देश में, जो पूरे देश को संभालते हैं, ठीक है, जो ढांचा है पूरे देश का राजनीतिक, वो सब का सब राज्य में आता है। तो देखिए राज्य में क्या हो रहा है कि राज्य कानून बनाता है, सरकार के द्वारा कानून बनाया जाता है, फिर अगर, अगर कोई व्यक्ति उसका उल्लंघन करता है तो उसके लिए सज़ा का प्रावधान होता है, उसके लिए दंड की व्यवस्था होती है। तो ये कानूनी अधिकार है, ठीक है। अगर आप इसका उल्लंघन करोगे तो दंड भी मिलेगा। कानूनी अधिकार प्राकृतिक अधिकारों का उल्टा है।
उल्टा दोस्तों ये इसीलिए है क्योंकि देखो प्राकृतिक अधिकार कब प्राप्त होते थे हमें? जब राज्य नहीं था, ठीक है। कानूनी अधिकार का कब हमें प्राप्त हैं? जब राज्य यानी कि सरकार है। हालाँकि हम प्राकृतिक अधिकारों का उदाहरण देकर वर्तमान में अधिकारों की मांग करते हैं, ठीक है, लाइक ह्यूमन राइट्स या जो आज हम बात करते हैं मानव अधिकारों की, तो ये जो मानव अधिकारों का विचार है वो कहाँ से आया? वो प्राकृतिक अधिकार से आया। हमने कहा कि देखो जब स्टेट नहीं था, जब सरकार नहीं थी, तब मनुष्य को अधिकार प्राप्त थे। तो भाई देखो आज भी हमें अधिकार प्राप्त होने चाहिए, इसीलिए मानव अधिकारों का विचार विश्व में बढ़ रहा है। I hope यहाँ तक आपको समझ में आया होगा। अधिकार की संकल्पना उचित के साथ जुड़ी है। यदि कानून ही अधिकार की परिभाषा है तो क्या राज्य की प्रत्येक आज्ञा का कानून को उचित भी, आज्ञा या कानून को उचित भी मान लेना चाहिए? अब देखिए दोस्तों, सिंपल सी बात है, जो अधिकार है वो उचित की संकल्पना के साथ जुड़ा हुआ है। देखिए यहाँ पर आपको अच्छे से यहाँ पे एक अलग लाइन बताई जा रही है कि जो अधिकार है उसमें ध्यान रखना कि अधिकार जो चीज़ है वो उचित के साथ, उचित शब्द के साथ जुड़ा हुआ है। जैसे कि मान लो कल को जो स्टेट है, जो सरकार है, मान लो वैसे होगा नहीं कभी, होना भी नहीं चाहिए, जैसे जो दास प्रथा है उसको एक अधिकार के रूप में मान्यता दे दें, ठीक है, एक अधिकार के रूप में मान लो मान्यता दे दे राज्य कि ये अधिकार है, तो क्या ये सही होगा? क्या इसका पालन हम लोग करने लगेंगे? नहीं, क्योंकि हम इसको उचित की कसौटी पर एक बार कसेंगे ज़रूर, उचित की कसौटी पर हमें देखना पड़ेगा, तो हमें लगेगा कि ये अधिकार उचित नहीं है, दास प्रथा समाज के लिए बिल्कुल भी उचित नहीं है, तो ये चीज़ गलत होगी, तो हम इसको रद्द करवाएंगे या सरकार रद्द करेगी इसको। तो अधिकार की संकल्पना उचित के साथ जुड़ी हुई है, ये बात ध्यान रखना। I hope यहाँ तक आपको काफ़ी बातें क्लियर हो गई होंगी। अब हम बात करते हैं अधिकार और कर्तव्य परस्पर संबंध की। कर्तव्य लिखा है मैंने यहाँ पर, आप चाहें तो दायित्व भी लिख सकते हैं, वैसे दायित्व कर लो ज़्यादा इजी रहेगा क्योंकि आपके सिलेबस में यहाँ पे दायित्व लिखा है, ऑब्लिगेशन लिखा है इंग्लिश में। तो कर्तव्य और दायित्व या कर्तव्य, सॉरी अधिकार और कर्तव्य या और ऐसे भी कह सकते हो अधिकार और दायित्व, बात वही होगी। अधिकार और कर्तव्य एक दूसरे के पूरक हैं, इन्हें एक ही सिक्के के दो पहलू कहा जाता है। कोई भी अधिकार तभी प्राप्त होता है जब नागरिक अपने कर्तव्यों का पालन करते हैं। जब हम कानून और राज्य को अधिकारों का संरक्षण संरक्षक कहते हैं तो कानून और राज्य की आज्ञाओं का पालन करना नागरिकों का कर्तव्य हो जाता है। यहाँ पे बात को ध्यान से समझिए। देखिए, अधिकार और कर्तव्य या दायित्व एक दूसरे से बिल्कुल जुड़े हुए हैं, एक दूसरे के पहलू हैं। दो, जैसे कि एक सिक्के के दो पहलू होते हैं, सिंपल सी बात है। मान लीजिए जो एक सिक्का है, ठीक है, अब मान लो एक सिक्का है, पाँच रुपये का मान लो सिक्का है, ठीक है। अभी पाँच रुपये के सिक्के में जो शेर वगैरह का निशान बाहर, जो अशोक स्तंभ वगैरह बना रहता है, ठीक है, वो बना हुआ है, आगे का जो भाग है वो बना हुआ है, लेकिन पीछे का जो भाग है जिस पर लिखा रहता है पाँच रुपये वगैरह जो भी डिज़ाइन बना रहता है वो पूरी तरह प्लेन है, तो क्या ये सिक्का चलेगा? मतलब यही है कि सिक्के के दो पहलू होते हैं, हेड या टेल हम बोलते हैं नॉर्मली। तो जो एक भी पहलू अगर सिक्के का बिल्कुल मतलब सिंपल हो जाए, धुंधला पड़ जाए या बिल्कुल दिखाई ना दे, तो क्या एक पहलू के चलते कोई सिक्का चलेगा? नहीं चलेगा, ठीक है। तो यहाँ पे यही कहा जा रहा है कि अधिकार और कर्तव्य दोनों एक दूसरे के पूरक हैं और दोनों ही एक सिक-, एक ही सिक्के के दो पहलू हैं। इससे आप इसका, इन दोनों के आप आपसी महत्व का आकलन कर सकते हैं। देखिए, अधिकार हमें तभी प्राप्त होते हैं जब हम कर्तव्यों का या दायित्वों का पालन करते हैं। सिंपल सी बात है, आज हम अपने माँ-बाप की रिस्पेक्ट कर रहे हैं, तभी बदले में हमें उनसे बहुत सारी चीज़ें प्राप्त होती हैं। जैसे कि मान लो आप अपने पेरेंट्स की आज्ञा का पालन कर रहे हो, जैसा वो कह रहे हैं आप वैसा कर रहे हो, आप पढ़ रहे हो, उन्होंने कहा है पढ़ो, आप पढ़ रहे हो, आप हर चीज़ उनके मतलब आज्ञा अनुसार कर रहे हो या नॉर्मली आप उनकी रिस्पेक्ट करते हो, ठीक है, काफ़ी ज़्यादा। तो ऐसे में क्या होगा, वो लोग आपको ज़्यादा से ज़्यादा फ्रीडम देंगे, नॉर्मली यही होता है, ठीक है। वो लोग आपको ज़्यादा फ्रीडम देंगे, आप अगर खेलने जा रहे हो तो खेलने भी जान-, जाने देंगे। लेकिन अगर आप उनकी रिस्पेक्ट ही ना करो तो क्या होगा, वो आपको और स-, और भी ज़्यादा आप, आपके ऊपर प्रतिबंध लगाने का प्र-, प्रयत्न करेंगे कि आप, आपको ज़बरदस्ती कहेंगे कि आप, आपको पढ़ना है, ज़बरदस्ती करेंगे आपके साथ। तो मतलब ये है कि जब तक हम अपने कर्तव्यों का पालन करते हैं, जो हमारा कर्तव्य है, जो हमें करना है, जो दायित्व हमें निभाने, तब तक हमें कई सारे अधिकार या कई सारी स्वतंत्र, स्वतंत्रताएं अधिकारों के रूप में प्राप्त रहती हैं। जैसे कि अगर हम कहते हैं कि जो सरकार है उसका काम है अधिकारों की रक्षा करना, तो नाग जो नागरिक हैं जिन्हें अधिकार प्राप्त हैं उनका भी काम है कि वो अपने कर्तव्यों का नि-, पा-, का, कर्तव्यों का पालन करें। जैसे कि सिंपल सी बात है, आज हमें भारत में दिखाई देता है कि भारत में भारतीय संविधान में ग्यारह कर्तव्य जोड़े गए हैं, जि-, जिसमें से एक है कि हमें अपने तिरंगे का सम्मान करना है। तो सिंपल सी बात है, अगर हम अपने तिरंगे का सम्मान नहीं करेंगे तो इतने सारे जो मौलिक अधिकार हमें प्राप्त हैं उनका क्या मतलब महत्व रह जाएगा, सरकार मतलब क्यों आपको मौलिक अधिकार का लाभ देगी। तो सिंपल सी बात है, जब तक हम अपने कर्तव्यों का पालन करेंगे तब तक हम अपने अधिकारों का लाभ उठा सकते हैं। जैसे कि अगर आपने देखा होगा कई बार कई तरह के दंगे फसाद होते हैं, उसमें क्या होता है, उसमें सरकारी संपत्ति का नुकसान होता है। मतलब एक नागरिक अपने कर्तव्य का उल्लंघन कर रहा है और साफ तौर पर जो भारतीय संविधान है उसमें लिखा गया है या उसमें प्रावधान जोड़ा गया है कर्तव्यों के रूप में, दायित्वों के रूप में, कि भारतीय नागरिक का कर्तव्य या दायित्व है कि वो सरकारी संपत्ति या जो देश की संपत्ति है उसकी रक्षा करे या उसको नुकसान ना पहुंचाए, कम से कम उसको नुकसान ना पहुंचाए। तो अगर कोई व्यक्ति अपने दायित्वों का उल्लंघन करता है, दायित्वों को निभाता नहीं है, तो वो अधिकारों की अपेक्षा कैसे कर सकता है। तो यहाँ पे बात सिंपल सी है कि अगर आप अपने कर्तव्य, अपने दायित्व निभा-, निभाएंगे तभी सरकार आपको आपके अधिकार प्रोवाइड कराएगी, ठीक है।
भारतीय संविधान में जिन मूल अधिकारों की, फंडामेंटल राइट्स की व्यवस्था की गई है, वे नागरिक, नागरिकों के अधिकार हैं। ठीक है, राज्य के नीति निर्देशक तत्व भी एक तरह से व्यक्ति के अधिकार है। राज्य के नीति निर्देशक तत्व, तत्वों में भी व्यक्तियों को बहुत तरह के अधिकार दिए गए हैं। हालाँकि वो राज्य के पक्ष में, राज्य को उसके लिए बहुत सारे काम करने पड़ते हैं, जैसे कि समान वेतन मिले स्त्री पुरुष को, ये व्यवस्था किसमें की गई है? समान कार्य के लिए समान वेतन, ये व्यवस्था की गई है राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों में। तो राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांत, फंडामेंटल जो ड्यू राइट्स हैं, मूल अधिकार हैं भारतीय संविधान में, तो इसमें भारतीय नागरिकों को बहुत सारे, भारत में रहने वाले व्यक्तियों को बहुत सारे अधिकार प्राप्त हैं, लेकिन साथ में ही कुछ कर्तव्य जोड़े गए हैं। अब भारतीय संविधान में मूल कर्तव्यों की भी व्यवस्था कर दी गई है। ठीक है, ग्यारह कर्तव्य जोड़े गए हैं, तो अब मूल कर्तव्य भी हैं। कहने का मतलब यही है कि अगर आपके पास अधिकार हैं तो आपको कुछ कर्तव्य भी निभाने पड़ेंगे, आपको हमारे देश के, अपने देश के प्रति वफादार भी रहना पड़ेगा, आपको अपने देश के प्रति एक सम्मान व्यक्त करना पड़ेगा, जो कर्तव्य जो दायित्व हैं वो निभाने पड़ेंगे। तो अधिकार और कर्तव्य दोनों साथ चलते हैं। अकेले अधिकार अराजकता को जन्म देंगे। अगर सिंपल से सोचिए, आपको कोई भी दायित्व निभाना नहीं है, आप कोई भी दायित्व नहीं निभा रहे हैं, आपके पास सिर्फ अधिकार है, तो इससे क्या होगा? इससे अराजकता फैलेगी और अराजकता में अधिकार निरर्थक हो जाएंगे। और देखिए सिंपल सी बात समझिए, अधिकार अगर सिर्फ अधिकार दिया जाएगा तो अराजकता फैलेगी और अराजकता के कारण अधिकार भी नष्ट हो जाएगा, अधिकार का महत्व भी नहीं रह जाएगा। यहाँ पे बात यह है कि देखो, अधिकार सिर्फ जब अधिकार होगा व्यक्तियों के पास तो अराजकता होगी। कैसे? अधिकार होने से ये होता है कि भाई देखो मेरे पास ये अधिकार है, मैं ये चीज़ कर सकता हूँ, मैं ये चीज़ कर सकता हूँ, तो सभी व्यक्ति अपनी अपनी मनमानियाँ करेंगे, सरकार का महत्व नहीं रह जाएगा। सरकार कैसे कंट्रोल करेगी किसी व्यक्ति को? ठीक है, जब सबके पास अधिकार ही अधिकार हैं, उनके कुछ कर्तव्य या कुछ मतलब दायित्व है ही नहीं, तो अराजकता फैल जाएगी। सर हर व्यक्ति अपने आप को पूरी तरह स्वतंत्र मानेगा। ठीक है, तो सरकार जो सरकारी जो व्यवस्था है वो नष्ट हो जाएगी, एक एनार्की या अराजकता की जो व्यवस्था है वो स्थापित हो जाएगी। और ऐसी व्यवस्था में क्या होगा दोस्तों, एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति के अधिकारों का उल्लंघन करेगा। जब सरकार कमज़ोर पड़ जाएगी, जब सरकार इतना काबिल नहीं रहेगी रहेगी कि वो अपने या जो नागरिक हैं उनके अधिकारों का मतलब आ, उनके अधिकारों का रक्षा कर सके, संरक्षण प्रदान कर सके उन्हें, तो जाहिर सी बात है एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति के अधिकारों का उल्लंघन करेगा। तो इससे क्या होगा, अधिकार का होना ना होना भी बराबर रह जाएगा। और अगर सिर्फ कर्तव्य ही होंगे व्यक्तियों के पास, मान लो ऐसी दूसरी इसके विपरीत सिचुएशन आ जाती है कि व्यक्तियों के पास कोई अधिकार नहीं है लेकिन सिर्फ उनको दायित्व निभाना है अपना, मतलब सरकार ने मतलब मतलब क्या कर दिया कि व्यक्तियों को कोई अधिकार नहीं दिए, लेकिन उनसे कहा कि आप अपने दायित्वों को निभाइए। तो ऐसे में क्या होगा, जो सरकार होगी वो निरंकुश हो जाएगी, निरंकुश सत्ता स्थापित हो जाएगी। मतलब ये कि सरकार बस अपना फ़ायदा देख रही है और व्यक्ति बस व्यक्ति बस अपने दायित्वों का दायित्वों को पूरा कर रहे हैं, अपने जो ऑब्लिगेशंस हैं, जो कर्तव्य हैं राज, राष्ट्र के प्रति उनको निभा रहे हैं, लेकिन उनको कोई भी अधिकार नहीं मिला। तो इससे क्या होगा, जो जो भी तंत्र होगा, चाहे वो राजशाही हो, चाहे वो कोई भी तंत्र हो शासन का, वो निरंकुश हो जाएगा। वो निरंकुश हो जाएगा मतलब जनता के प्रति जवाबदेह नहीं रहेगा, मतलब जो सर, जो सत्ता होगी, जो सरकारी सत्ता होगी, वही हावी रहेगी। तो इस तरह हम कह सकते हैं कि सरकार, अधिकार और कर्तव्य दोनों का ही होना बहुत ज़्यादा आवश्यक है साथ में ही। तो दोनों के बीच में एक बहुत बड़ा या बहुत गहराई का संबंध है और दोनों ही एक साथ चलते हैं। अधिकार और कर्तव्य दोनों ही एक दूसरे के पूरक हैं। आई होप यहाँ तक आपको सारी बातें समझ में आ गई होंगी। इससे आपकी जो यूनिट थी अधिकार वाली पूरी तरह समाप्त होती है। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और comment करके अपना फीडबैक ज़रूर दें। Thank you.